मैं हमेशा वीडियोस में भी और पर्सनली भी इंश्योरेंस को बहुत ज़्यादा प्रमोट करता हूँ। तो मेरी बात सुन के मेरे एक दोस्त ने अपनी पूरी फैमिली का Health Insurance ले रखा था। तो एक दिन जब उसके पापा अपने ऑफिस से घर आ रहे थे तब उनका एक्सीडेंट हो गया, जिसके बाद उन्हें हॉस्पिटल ले जाया गया, जहां पर पाँच दिन तक उनका ट्रीटमेंट चला और उनके ट्रीटमेंट में टोटल तीन लाख रुपए खर्च हुए। अब क्योंकि उसने छह लाख रुपए का Health Insurance ले रखा था तो उसका पूरा बिल तो इंश्योरेंस से ही क्लेम हो जाना चाहिए था। बट यहाँ पर एक ट्विस्ट है और वो ट्विस्ट ये है कि उन्होंने जो Health Insurance लिया था वो एक एजेंट के थ्रू लिया था, तो उन्हें ये नहीं पता था कि उनके Health Insurance में वन परसेंट पर डे का रूम रेंट लिमिट है। मतलब छह लाख का वन परसेंट होता है छह हजार, तो उन्हें पर डे रूम का सिर्फ छह हजार रुपए ही मिल सकता था। जबकि उन्होंने जिस हॉस्पिटल में अपने फादर को एडमिट कराया था वहां पर उनका रूम रेंट बारह हजार रुपए पर डे था। अब आप कहेंगे कि फिर ठीक है ना, उसको बचे हुए छह हजार पर डे ही तो अपनी जेब से देने पड़ेंगे, यानी पांच दिन के हुए तीस हजार, तो बाकी बचे हुए दो लाख सत्तर हजार तो इंश्योरेंस कंपनी देगी। बट यहां पर एक और ट्विस्ट है और वो ये है कि क्योंकि छह हजार आपका जो रूम रेंट था, बारह हजार उसका फिफ्टी परसेंट है, तो इस सिचुएशन में आपका जो टोटल कवर होगा वो भी फिफ्टी परसेंट ही कैलकुलेट होगा। मतलब तीन लाख की जगह उन्हें डेढ़ लाख रुपए ही मिले। तो यही होता है जब आप बिना किसी नॉलेज के किसी एजेंट के थ्रू अपना Health Insurance करवाते हैं। तो देखो, वैसे तो इस वीडियो में मैं आपको जो तरीका बताऊंगा उसमें आपको एजेंट के कंपैरिजन में दस से बीस परसेंट सस्ते में Health Insurance मिलेगा, लेकिन चाहे आप कहीं से भी Health Insurance लो, वहां पर यह जरूर देखो कि जिस Health Insurance को आप ले रहे हो वहां पर कोई भी रूम रेंट लिमिट ना हो। और इन केस आपने कोई Health Insurance ले रखा है जिसमें रूम रेंट लिमिट है, तो आप उस Health Insurance में नो रूम रेंट जैसे फीचर को एड ऑन करवा सकते हैं, जिससे आपको कभी भी रूम रेंट कैप की वजह से दिक्कत नहीं आएगी। अब इसके बाद दूसरी जो कि सबसे बेसिक मिस्टेक लोग Health Insurance लेते वक्त करते हैं वो ये है कि उन्हें Health Insurance कितने कवर अमाउंट का लेना चाहिए वो ये सही तरीके से डिसाइड ही नहीं करते हैं। लेकिन कवर अमाउंट के बारे में बताने से पहले इस वीडियो में मैं आपको लाइव Health Insurance बाय करके दिखाऊंगा, तो आप खुद से अपना Health Insurance बाय कर पाएंगे और आपको ये भी समझ आ जाएगा कि Health Insurance बाय करने से पहले आपको क्या-क्या चीजें देखनी है। तो Health Insurance लेने से पहले जनरली लोग जो गलतियां करते हैं जिसकी वजह से उनका क्लेम कभी पास ही नहीं हो पाता है, पहले हम उसके बारे में डिस्कस करेंगे और उसके बाद हम लाइव Health Insurance बाय भी करेंगे, तो वीडियो को पूरा देखिएगा। तो देखो, आज जिस तरीके से हॉस्पिटल के खर्चे बढ़ रहे हैं, इवन छोटी मोटी बीमारी में ही दो तीन लाख का खर्चा तो आराम से हो जाता है, और अगर कोई थोड़ी सी बड़ी बीमारी हो तो वहां पर पंद्रह से बीस लाख रुपए भी आराम से हॉस्पिटल में खर्च हो सकते हैं। मतलब आपकी सारी जिंदगी भर की कमाई हॉस्पिटल में जा सकती है। तो एक ठीक ठाक अमाउंट का Health Insurance लेना जरूरी है और वो ठीक ठाक अमाउंट आपके हिसाब से कितना होना चाहिए, चलिए इसको कैलकुलेट करते हैं। तो इसको कैलकुलेट करने का फॉर्मूला है आपकी एनुअल इनकम प्लस पिछले पांच साल में आपका हॉस्पिटल में जितना खर्चा हुआ है उसका फिफ्टी परसेंट। तो आपके हिसाब से एक सही कवर अमाउंट होगा दस लाख, जो कि आपकी एनुअल इनकम है, और जो पांच लाख आपने पिछले पांच साल में खर्च किया है उसका फिफ्टी परसेंट यानी ढाई लाख। तो दस लाख प्लस ढाई लाख यानी साढ़े बारह लाख रुपए। अब इन केस मान लो पिछले पांच साल में आपका कोई भी खर्च नहीं हुआ है, तो फिर जितनी आपकी एनुअल इनकम है उतने का Health Insurance तो कम से कम लेना ही चाहिए। और अगर आपकी एनुअल इनकम बहुत कम है, मान लीजिए तीन लाख चार लाख रुपए है, तब भी आपको मिनिमम पांच लाख रुपए का Health Insurance तो लेना ही चाहिए, क्योंकि कोई भी बीमारी आपकी सैलरी देखकर नहीं आएगी। अब इसके बाद नेक्स्ट गलती जिसकी वजह से 90% लोग Health Insurance नहीं लेते हैं वो ये है कि उन्हें लगता है उनके पास तो ऑलरेडी एक Health Insurance है जो कि उनकी कंपनी उन्हें प्रोवाइड कर रही है। तो अगर आप भी ये सोचकर Health Insurance नहीं ले रहे हो कि हमारी कंपनी तो प्रोवाइड कर ही रही है तो फिर क्या जरूरत है, तो ऐसे में अगर आपको समझना है कि आपके पास सही में एक ढंग का Health Insurance है या फिर सिर्फ आपको लग रहा है कि Health Insurance है, तो ये पता करने के लिए आप सबसे पहले मैंने आपको जो फॉर्मूला बताया था ना कवर अमाउंट वाला, उस फॉर्मूला को अप्लाई करके देखना कि आपको कितने तक का Health Insurance लेना चाहिए और आपको कितने का मिल रखा है। जनरली कंपनीज दो से पांच लाख रुपए के बीच का ही Health Insurance देती हैं, जो कि आपकी बेसिक रिक्वायरमेंट को भी फुलफिल नहीं करेगा और उसमें भी कई बार रूम रेंट लिमिट होती है। और साथ ही यहां पर सबसे बड़ी प्रॉब्लम यह है कि जब भी आप अपनी कंपनी को चेंज करते हो तब आपका ये वाला Health Insurance एंड हो जाता है और इन केस कभी रिसेशन आ जाता है जिसकी वजह से किसी की जॉब चली जाती है, तो जॉब के जाने के साथ साथ वो Health Insurance भी चला जाएगा। तो इसलिए जो कंपनी आपको Health Insurance प्रोवाइड कर रही है उसके भरोसे मत बैठो, अपना एक पर्सनल Health Insurance भी जरूर करवाओ। अब बात करते हैं सीएसआर यानी क्लेम सेटलमेंट रेशियो की। अब आप कहेंगे ये तो मुझे पता है और मैंने ये देखने के बाद ही अपना Health Insurance लिया है या फिर लूंगा तो देखने के बाद ही लूंगा, लेकिन आपको पता है कि ये बात ना कंपनीज को भी पता है, इसलिए वो हमेशा कोशिश करती है कि उनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो अच्छा रहे। इसलिए कंपनी कभी भी पूरी तरीके से क्लेम रिजेक्ट नहीं करती, वो आपका आधा क्लेम रिजेक्ट कर देगी जिससे उनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो अच्छा रहेगा और नए लोग ये देखकर इंश्योरेंस लेते रहेंगे। तो क्लेम सेटलमेंट रेशियो हमें बताता है कि कंपनी के पास कितने क्लेम आए और उसमें से कितने क्लेम उसने पास किए। तो ये तो ज्यादा होना ही चाहिए, लेकिन इसके साथ साथ आपको कंपनी का इनकर्ड क्लेम रेशियो भी देखना चाहिए। इनकर्ड क्लेम रेशियो का फॉर्मूला है total value of claim settled by an insurer divided by the total value of premium collected by the insurance company, और इसको मल्टीप्लाई विद हंड्रेड करते हैं तो ये परसेंटेज की टर्म्स में निकल कर आ जाता है। अब अगर किसी कंपनी का आईसीआर 50% से कम है तो इससे हम समझ सकते हैं कि कंपनी प्रीमियम तो खूब सारा बटोर रही है लेकिन क्लेम्स को उस हिसाब से सेटल नहीं कर रही है। तो ये इंश्योरेंस कंपनी के बिजनेस के हिसाब से तो बहुत अच्छा है क्योंकि कंपनी को खूब प्रॉफिट हो रहा है, लेकिन जब आप उस कंपनी से इंश्योरेंस करवा रहे हो तो ये हमारे लिए एक नेगेटिव साइन है। तो क्योंकि कंपनी को पता है कि लोग क्लेम सेटलमेंट रेशियो देखते हैं, इसलिए कंपनी जो छोटे छोटे अमाउंट के क्लेम होते हैं उनको बहुत आसानी से पास कर देती है और जो बड़े अमाउंट के क्लेम है उन्हें कई बार पास करने में या तो डिले कर देती है या फिर रिजेक्ट करती है या फिर उनको पार्शियली पास करती है जिससे उनका क्लेम सेटलमेंट रेशियो सही दिखाई दे। इसे एक एग्जाम्पल से समझते हैं। मान लो एक कंपनी के पास एक एक लाख के निन्यानवे क्लेम आते हैं और एक क्लेम एक करोड़ रुपए का होता है, तो कंपनी एक एक लाख वाले 99 क्लेम्स को पास कर देगी, लेकिन जो एक करोड़ वाला क्लेम है जो कि बड़ा क्लेम है उसको पास करने में या तो देरी करेगी या हो सकता है किसी बहाने से रिजेक्ट कर दे। तो ऐसे में आपको क्लेम सेटलमेंट रेशियो तो 99% दिखाई देगा, जिसको देखकर हो सकता है कि आप उस कंपनी का इंश्योरेंस बाय कर लें। लेकिन अगर अमाउंट के हिसाब से देखें तब तो कंपनी ने आधे से भी कम क्लेम पास किए हैं। तो इसलिए इंश्योरेंस बाय करने से पहले उस कंपनी का आईसीआर जरूर चेक करें, जो कि अगर 60 टू 70% है तो आप उसे कंसीडर कर सकते हैं। तो चलिए अब हम डायरेक्टली Health Insurance बाय करना सीखते हैं। Health Insurance को बाय करने के लिए मैं पॉलिसी बाजार का यूज कर रहा हूं। क्लियर कर दूं कि पॉलिसी बाजार के साथ हमारा मटीरियल कनेक्शन है, लेकिन मैं जेन्युइनली मानता हूं कि पॉलिसी बाजार से Health Insurance लेना बेस्ट है। तो पॉलिसी बाजार से Health Insurance को बाय करने का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है। अब जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप इस पेज पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। अब यहां पर आपको दिखाई दे रहा है कि अगर आप ऑनलाइन इंश्योरेंस बाय करते हैं तो आपको 25% तक का डिस्काउंट मिल सकता है। तो आप किसके लिए इंश्योरेंस बाय करना चाहते हैं वो आपने यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। जैसे मैं अपने लिए करना चाहता हूं तो मैंने यहाँ पे सेल्फ पे क्लिक किया है। अगर आपकी शादी हो चुकी है और आप अपनी वाइफ के लिए करना चाहते हैं तो आप वाइफ को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। बेटे को बाय करना चाहते हैं, बेटी के लिए बाय करना चाहते हैं, फादर के लिए, मदर के लिए, जिस जिस मेंबर के लिए आप इंश्योरेंस बाय करना चाहते हैं वो सब आप यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं अपने लिए बाय करना चाहता हूँ तो इसलिए मैंने सेल्फ पे क्लिक कर दिया है। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना होगा। कंटिन्यू पे क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी एज सेलेक्ट करनी है। तो यहाँ पर मैंने अपनी एज सेलेक्ट कर लिया है। एज को सेलेक्ट करने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक करना है और यहाँ पर आपको अपनी सिटी का नाम डालना है। तो मैं देहरादून में रहता हूँ तो मैंने अपना देहरादून सेलेक्ट कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर ये आपसे आपकी मेडिकल हिस्ट्री पूछ रहा है, तो अगर आपको इनमें से कोई भी बीमारी है तो आप उसको सेलेक्ट कर लीजिए। तो मेरे को कोई भी बीमारी नहीं है तो मैंने none of the above select कर लिया है। अब यहाँ पर आने के बाद आपको बहुत सारे इंश्योरेंस प्लान्स देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इन इंश्योरेंस प्लान में जाने से पहले आपको सबसे पहले कुछ फिल्टर्स लगाने चाहिए ताकि आपके सामने जो इंश्योरेंस प्लान निकल कर आए उनमें वो क्वालिटीज ऑलरेडी हों। तो यहां पर आपको ऑल फिल्टर का ऑप्शन देखने को मिल रहा है, आप इस पर क्लिक कर लीजिए। अब इस पर क्लिक करने के बाद आपको यहां पर कवर का एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है, तो आपने सेलेक्ट कर लेना है कि आपको कितने तक का कवर चाहिए। तो ज्यादातर लोग 10 से 24 लाख तक का कवर लेते हैं, तो मैंने इसको सेलेक्ट कर लिया है। अब इसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन हमारे सामने आ रहा है रूम रेंट टाइप का। तो मैंने आपको बताया था कि आपको जनरली ऐसा ही इंश्योरेंस बाय करना चाहिए जिसमें कोई भी रूम रेंट लिमिट ना हो, तो हमने इसको सेलेक्ट कर लिया है। अब इसके बाद पॉलिसी बेनिफिट की बात करें तो इसमें तीन चीजें जरूर सेलेक्ट कीजिए, जो कि है प्री हॉस्पिटलाइजेशन, पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन और day care treatments. Pre hospitalisation में मान लीजिए अगर कोई ऐसा खर्च होता है जो कि हॉस्पिटल में एडमिट होने से पहले हो रहा है तो वो कवर हो जाएगा। पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन में वो सारे खर्चे भी कवर हो जाएंगे जो कि हॉस्पिटल से ट्रीटमेंट होने के बाद होते हैं, और साथ ही डे केयर ट्रीटमेंट्स में वो ट्रीटमेंट भी कवर हो जाएंगे जो कि विद इन अ डे हो जाते हैं, क्योंकि Health Insurance जनरली तभी काम करता है जब आप हॉस्पिटल में एडमिट हो रहे हैं। तो ये सेलेक्ट करने की जरूरत नहीं है, जब आपके सामने प्लान्स निकल कर आएंगे आप वहां पे सेलेक्ट कर सकते हैं। इसके बाद एग्जिस्टिंग डिजीज वेटिंग पीरियड का ऑप्शन है। तो देखिए जनरली कुछ ऐसी बीमारी होती है जो हो सकता है आपको पहले से हो, जैसे मान लीजिए अगर कोई किडनी स्टोन है तो वो अचानक से तो होगा नहीं, तो इस केस में इंश्योरेंस का एक वेटिंग पीरियड होता है जो कि कई बार बहुत ज़्यादा होता है। तो अगर आपको चाहिए कि एक साल से ज़्यादा का पीरियड नहीं होना चाहिए तो आप इस पर सेलेक्ट कर सकते हैं। फिलहाल मैं इसको नो प्रेफरेंस ही रहने देता हूं। और लास्ट में इंश्योरर का एक ऑप्शन आ रहा है, तो अगर मान लीजिए आप कुछ टॉप कंपनीज के ही प्लान्स देखना चाहते हैं तो वो भी आप यहां से सेलेक्ट कर सकते हैं। बट इतने फिल्टर्स जो मैंने आपको बताए हैं वो तो आपको लगाने ही चाहिए। तो ये फिल्टर जैसे ही हम अप्लाई करते हैं तो अब हमें जो प्लान्स दिखाई देंगे उन सब में जो क्वालिटीज हमने सेलेक्ट की थी वो सारी क्वालिटीज होंगी, जैसे कि इनमें कोई भी रूम रेंट लिमिट नहीं होगा। तो अब आपको इनमें से जो भी कंपनी का प्लान सही लग रहा है आप उसको सेलेक्ट कर सकते हैं। मैं फिलहाल क्योंकि ये सिर्फ वीडियो एजुकेशनल पर्पसेस के लिए बना रहा हूं, इसलिए जो भी प्लान मुझे टॉप में देखने को मिल रहा है मैं उसको सेलेक्ट कर रहा हूं। आप बहुत सोच समझ के कीजिएगा। फिलहाल सेलेक्ट करने से पहले उसकी डिटेल्स कैसे देखनी है अब वो समझते हैं। तो ये टॉप में प्लान आ रहा था तो मैं इसको सेलेक्ट कर रहा हूं। तो इसको मैंने जैसे ही सेलेक्ट किया है तो यहां पर 24 कैशलेस हॉस्पिटल देखने को मिल रहे हैं और ये देहरादून के हिसाब से दिखाए जा रहे हैं। आप जिस सिटी में होंगे आपके हिसाब से कोई दूसरा प्लान बेटर हो सकता है। तो यहां पर आपको वो प्लान देखना है जिसमें ज्यादा से ज्यादा कैशलेस हॉस्पिटल्स हों। तो इसमें 24 कैशलेस हॉस्पिटल्स देखने को मिल रहे हैं। अब मैं कोई दूसरा प्लान देखता हूं जिसमें कितने कैशलेस हॉस्पिटल्स हैं वो भी हमें देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर इसमें जो कैशलेस हॉस्पिटल्स हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं 33। इसके बाद और कोई प्लान देखें तो ये वाला जो प्लान है इसमें हमें जो कैशलेस हॉस्पिटल्स देखने को मिल रहे हैं वो हमें देखने को मिल रहे हैं 41। बट बाय करने से पहले कुछ और कवरेज देखना भी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है और इसको बिल्कुल भी मिस मत कीजिएगा, बहुत ध्यान से देखिएगा जो मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो यहां पर आपने फीचर्स देख लिए, आपके हिसाब से ज़्यादा कैशलेस हॉस्पिटल्स जहां पर हो वो बेटर है, तो इसमें ज़्यादा कैशलेस हॉस्पिटल्स हैं। तो अब फीचर्स की बात करते हैं। तो सबसे पहले तो इसने पिछले तीन महीने में 99.4% क्लेम्स को पास किया है, जो कि एक अच्छी बात है। दूसरा, मैंने आपको बताया था कि कोई भी रूम रेंट लिमिट नहीं होनी चाहिए, तो यहां पर आपको दिखाई दे रहा है एनी कैटेगरी, यानी कोई भी रूम रेंट लिमिट नहीं है। इसके बाद आगे बढ़ें तो यहां पर कैशलेस हॉस्पिटल्स पूरे इंडिया में 11,000 से भी ज्यादा हैं। बट यहां पर एक और बहुत इंपॉर्टेंट चीज है और वो है कोपे। ये कोपे सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें भी कई बार आपको अपनी जेब से पैसे देने पड़ सकते हैं। तो कई ऐसी इंश्योरेंस पॉलिसीज होती हैं जिनमें हो सकता है कि 5% का कोपे हो। तो ऐसे में अगर मान लीजिए आपका 10 लाख रुपए का बिल आता है तो उसका 5% यानी पचास हजार रुपए आपको अपनी जेब से भरने होंगे। बट देखो, जब आप Health Insurance ले रहे हो तो क्यों इतने फालतू के झंझट रखने हैं, इसलिए हमेशा देखिए कि जो भी Health Insurance आप बाय कर रहे हैं उसमें 0% कोपे हो। तो यहां पर आप देख सकते हैं 0% कोपे है, यानी जो पूरा पैसा है वो इंश्योरेंस कंपनी ही देगी। इसके अलावा इसमें 90 डेज का प्री हॉस्पिटलाइजेशन एंड 180 डेज का पोस्ट हॉस्पिटलाइजेशन भी कवर है, जो कि सफिशिएंट है। इसके अलावा भी आपके प्लान में कौन कौन से एडिशनल फीचर्स अवेलेबल हैं वो आप यहां पर देख सकते हैं। और यहां पर एक वेटिंग पीरियड का भी बहुत इंपॉर्टेंट ऑप्शन है, उसको भी जरूर देख लीजिएगा, जो कि यहां पर एग्जिस्टिंग इलनेस के लिए 4 साल है। इसको राइडर्स के थ्रू आप थोड़ा कम कर सकते हैं। और यहां पर इनिशियल वेटिंग पीरियड 30 डेज का है। तो इस तरीके से एक Health Insurance की जो जो डिटेल्स मैंने आपको बताई हैं उन सबको चेक करने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको उस Health Insurance को बाय करना चाहिए तो आपको प्रोसीड टू बाय पे क्लिक कर देना है। तो ये सभी फीचर्स देखने के बाद अगर आपको लगता है कि आपको ये Health Insurance बाय करना चाहिए तो आपने प्रोसीड टू बाय पे क्लिक कर देना है।
उसके बाद आपके सामने ये विंडो खुलकर आ जाएगी। तो यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है कि जो आपका कवर अमाउंट है वो टेन लाख रुपीज है, प्लस टेन लाख एक्स्ट्रा है पहले ही दिन से। इसके बाद अगर राइडर्स की बात करें तो देखिए बहुत ज्यादा राइडर्स लेने की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आप अपने प्री एग्जिस्टिंग वेटिंग पीरियड को चार साल से घटाकर एक साल करना चाहते हैं तो आप यहां पर ये वाला जो राइडर है इसको सेलेक्ट कर सकते हैं। तो जैसे ही आप इसको ऐड कर देंगे तो आपको दिखाई देगा कि आपका जो टोटल प्रीमियम अमाउंट है वो बढ़ गया है। तो क्योंकि फिलहाल ये वीडियो मैं आपको सिर्फ सिखाने के लिए बना रहा हूं इसलिए मैं इस राइडर को हटा देता हूं। अब इसके बाद अगर मान लीजिए आपको लग रहा है कि अमाउंट ज्यादा है और आपको कुछ डिस्काउंट चाहिए, तो अगर आप शेयर्ड रूम लेने के लिए रेडी हैं तो आप यहां पर शेयर्ड रूम पे अप्लाई कर सकते हैं, जिससे आपके ग्यारह सौ चार रुपए बच जाएंगे। तो आप देख सकते हैं कि यहां पर मेरा जो टोटल प्रीमियम है वो घट गया है, तो इसको मैं वापस से रिमूव कर देता हूं। इसके बाद यहां पर और भी काफी सारे एड ऑन्स आपको देखने को मिल रहे हैं, जिनके बारे में आप जिस भी पॉलिसी को बाय करेंगे आप उसके बारे में पढ़ सकते हैं और आपको जरूरी लगता है तो आप उसको ऐड कर सकते हैं। बट फिलहाल मैं प्रोसीड टू प्रपोजल पे क्लिक करता हूं। तो इसके बाद यहां पर स्किप एंड कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम इस पे क्लिक करते हैं तो यहां पर ये हमसे हमारी डिटेल मांग रहा है, तो मैंने अपना नाम दे दिया है, साथ में मेरा मैरिटल स्टेटस दे दिया है, जेंडर, पैन कार्ड नेम, मतलब जो भी बेसिक डिटेल्स है वो आपने यहां पर फिल करनी है। तो ये सारी डिटेल्स फिल करने के बाद आपको प्रोसीड टू मेडिकल क्वेश्चंस पे क्लिक करना है। इसके बाद यहां पर आपसे कुछ मेडिकल क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, तो अगर आपको इनमें से कोई भी डिजीज है तो उसको आप यहां पे येस पे सेलेक्ट करने के बाद सेलेक्ट कर लीजिए। मुझे कोई भी डिजीज नहीं है इसलिए मैं नो पे सेलेक्ट कर रहा हूं। इसके बाद यहां पर और भी कुछ क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं तो आपने उनका भी सही सही जवाब देना है। कोई भी जवाब जानबूझ के गलत मत दीजिएगा, क्योंकि इससे आपको क्लेम करने में प्रॉब्लम आ सकती है। इसके बाद आपको कंटिन्यू टू नॉमिनी सेक्शन पे क्लिक करना है। तो यहां पर आपने अपने नॉमिनी की डिटेल्स डालनी है, तो मैं अपने फादर की डिटेल्स डाल रहा हूं, तो मैंने उनका नाम यहां पे लिख दिया है। अब नॉमिनी की डिटेल्स फिल करने के बाद आपको यहां पर कुछ डिक्लेरेशन साइन करने होंगे, तो इनको साइन करने के लिए कंटिन्यू पे क्लिक कर दीजिएगा। अब यहां पर आपको अपनी डिटेल्स चेक करने का ऑप्शन आएगा और यहां पर आपको देखने को मिल रहा है कि आप कितने टाइम की पेमेंट करना चाहते हैं। जैसे अगर आप तीन साल की पेमेंट करते हैं तो यहां पर आप बाईस सौ रुपए बचा सकते हैं और तीन साल के लिए इंश्योरेंस आपको सिर्फ उन्नीस हजार आठ सौ पचहत्तर रुपए में मिल जाएगा। फिलहाल ये वीडियो मैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए बना रहा हूं, इसलिए मैं वन ईयर की पेमेंट करता हूं। तो यहां पर हमने वन ईयर सेलेक्ट करके प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक कर देना है। अब जैसे ही हम प्रोसीड टू पेमेंट पे क्लिक करते हैं तो यहाँ पर हमारे सामने बहुत सारे पेमेंट करने के ऑप्शन खुलकर आ जाते हैं। यहाँ पर मैं यूपीआई का ऑप्शन सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ पे हमारे सामने क्यूआर कोड निकल कर आ गया है। तो अब मैं इस क्यूआर कोड को स्कैन करके पेमेंट कर दूंगा। तो यहाँ पर हमारे सामने खुलकर आ गया और मैं पेमेंट करने जा रहा हूँ, आपको दिखाई दे रहा है। आप देख सकते हैं कि यहाँ पर भी अपडेट हो गया है और ये हमारी पेमेंट हो चुकी है। अब पेमेंट होने के बाद यहाँ पर ये आपसे एक ओटीपी वेरिफिकेशन मांगेगा, तो वो ओटीपी आपके उस मोबाइल नंबर पर आएगा जो मोबाइल नंबर आपने डाला है। तो यहाँ पर मेरा ओटीपी आ चुका है, तो मैं उस ओटीपी को डाल देता हूं।
तो ओटीपी डालने के बाद हमें वेरीफाई पे क्लिक कर देना है। उसके बाद यहाँ पर आपसे आपका एड्रेस कंफर्म करने का ऑप्शन आ रहा है, तो आपने यूज़ दिस एड्रेस पे क्लिक कर देना है। और ये सब करने के बाद आपकी जो पॉलिसी है वो 24 घंटे के अंदर इशू कर दी जाएगी। इसके साथ ही यहाँ पर आपको एक डेडिकेटेड रिलेशनशिप मैनेजर भी मिलेगा जिससे आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं जब आपको पॉलिसी को क्लेम करना हो या फिर कोई भी कंफ्यूजन हो। तो इस तरीके से आप घर बैठे अपना Health Insurance बाय कर सकते हैं और आप कंपेयर करके देख लीजिएगा, आप जब ऑनलाइन अपना Health Insurance बाय करेंगे तो यहाँ पर वो इंश्योरेंस आपको सस्ता देखने को मिलेगा। और साथ ही साथ यहाँ पर जब भी आपको इंश्योरेंस को क्लेम करने की जरूरत पड़ती है, आपके पास दो ऑप्शन होते हैं। एक तो आप डायरेक्टली उस कंपनी से कॉन्टैक्ट कर लीजिए या फिर आप चाहें तो पॉलिसी बाजार से भी कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। और पॉलिसी बाजार भी आपके इंश्योरेंस को क्लेम करवाने में आपकी हेल्प करता है। तो पॉलिसी बाजार का लिंक डिस्क्रिप्शन पे दिया गया है, वहां से आप अपना Health Insurance बाय कर सकते हैं। तो डिस्क्रिप्शन जरूर चेक कर लीजिएगा। मैं उम्मीद करता हूं आपको वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर कीजिएगा। इस तरीके की और वीडियोस देखने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। और अगर आपने यहां तक वीडियो देखी है तो आप हमारे लिए बहुत ज्यादा स्पेशल हैं, कॉमेंट करके जरूर बताइएगा। धन्यवाद।